नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel desh ki Saan hamare kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान साथियों, सरकार, मध्य प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार और जो अन्य राज्य की सरकारें हैं, मिलकर हर वर्ष गेहूं का उपार्जन करने वाली हैं, जो कि इस वर्ष भी गेहूं उपार्जन 2024 के उपलक्ष्य में होने वाला है। तो उसके बारे में वैसे तो हमने तमाम जानकारियाँ दे दी हैं कि पंजीयन कैसे करवाना है, कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, पंजीयन कहाँ से करवाना है और पंजीयन की अंतिम दिनांक क्या है, ये सारी तमाम जानकारियाँ हमने लगातार आपको दे दी हैं। पर अभी किसान भाइयों के सवाल अभी लगातार आ रहे हैं कि गेहूँ की खरीदी कब से चालू होगी, गेहूँ की कितनी खरीदी होगी, गेहूँ प्रति बीघा के हिसाब से कितना लिया जाएगा, किस भाव पर लिया जाएगा, क्योंकि समर्थन मूल्य जो होता है उसके बारे में काफ़ी कन्फ्यूजन है। कुछ लोगों का मानना है कि 2700 में खरीदी होगी, कुछ का मानना है कि 2400 रुपये प्रति क्विंटल में होगी और सरकार ने 2275 रुपये जो एक मूल समर्थन मूल्य घोषित किया है उसके ऊपर कितना बोनस देगी, ऐसे तमाम सवाल जो हैं किसान भाइयों के मन में आ रहे हैं। तो उन्हीं सभी का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। तो आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक व्हाट्सअप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर करें ताकि वह सभी जानकारी का लाभ ले सके और हमारी मेहनत सफल हो। और खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और किसानों से जुड़ी सभी जानकारी जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे हम जो भी जानकारी के वीडियो डालेंगे बिना देरी के आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएंगे। तो आइए बिना देरी के जानकारी शुरू करते हैं। किसान साथियों, पंजीयन कब, कहां और कैसे होगा इसके बारे में विस्तृत वीडियो हमने बना रखा है, आप इसमें देखकर पूरी जानकारी लेकर पंजीयन करवा सकते हो। अब सवाल आता है कि पंजीयन की अंतिम दिनांक क्या है। तो किसान साथियों, पहले सरकार ने जो है 5 फरवरी से लेकर 1 मार्च तक का जो समय रखा था उसमें पंजीयन कराए किसान भाइयों ने। फिर कुछ किसान भाई छूट गए या कुछ सर्वर डाउन की समस्या आई तो फिर जो है 5 तारीख तक जो है समर्थन मूल्य पर खरीदी के लिए पंजीयन की तारीख को बढ़ाया था। फिर कुछ किसान भाई छूटे तो 10 मार्च तक तारीख को बढ़ाया था और अब वही तारीख 16 मार्च तक यानी कि कल की तारीख तक रखी गई है। तो आप अभी 16 मार्च तक पंजीयन करवा सकते हो। अगर कोई किसान भाई छूट गए हैं तो उन तक भी जानकारी पहुंचाए और आप भी इस जो है आधार 16 मार्च 2024 तक आप पंजीयन करवा सकते हो। अब किसान साथियों, हमें लगता है कि ये अंतिम दिनांक ही होगी, अब कोई तारीख आगे नहीं बढ़ेगी क्योंकि खरीदी की तारीखें भी आ चुकी हैं और लगभग बहुत ही जल्दी सभी राज्यों में खरीदी चालू हो जाएगी। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में कुछ जगहों पर 15 तारीख से स्टार्ट होगी, जैसे इंदौर, उज्जैन संभाग के कुछ जिलों हैं, खरगोन के कुछ जिले हैं जहां पर फसल जल्दी आ जाती है, तो वहां पर 15 मार्च से ही यानी कि आज से ही तैयारियां चालू हो गई हैं और लगभग 1-2 दिन में ही वहां पर खरीदी चालू हो जाएगी। उसके बाद बात करें धार, इंदौर, उज्जैन पूरे संभागों की, तो वहां पर भी लगभग 18 तारीख से खरीदी चालू होने की बात सुनने में आ रही है। उसके बाद जो बचे हुए संभाग हैं या जिले हैं पूरे मध्य प्रदेश के, वहां पर 20-21 तारीख को खरीदी चालू हो सकती है। कुछ जगहों पर नए वेयर हाउस हैं जहां पर बारदानों की आवक अभी नहीं हुई होगी तो वहां पर 1-2 दिन लेट हो सकता है, बाकी खरीदी चालू हो जाएगी। तो लगभग यही है कि 20-21 तारीख तक सभी जगहों पर, सभी जिलों पर, सभी केंद्रों पर, उपार्जन केंद्रों पर खरीदी चालू हो जाएगी। तो ये कंफर्म खबर है कि 20-21 तारीख से, यानी कि 25 तारीख के पहले पहले तो सभी क्षेत्रों में, सभी जिलों के जो सेंटर हैं वहां पर खरीदी चालू हो जाएगी। कुछ जगह 1-2 दिन लेट हो सकती हैं, बाकी कहीं पर 15, कहीं पर 18, कहीं पर 20, कहीं पर 22 तारीख से लगभग सभी जगहों पर खरीदी चालू हो जाएगी। तो ये तो बात हो गई कि खरीदी कब से चालू होगी। अब खरीदी किस मूल्य पर होगी ये बात अगर करें तो केंद्र सरकार ने 2275 रुपये का समर्थन मूल्य रखा है। उसके बाद मध्य प्रदेश सरकार द्वारा एक अभी नोटिफिकेशन जारी किया गया है, ये ऑफिशियल खबर है, इसमें 125 रुपये का बोनस सरकार द्वारा देने की घोषणा की है। यानी कि 2275 प्लस 125 रुपये यानी कि 2400 रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से अभी खरीदी होगी, ऐसा सरकार कह रही है। पर विधानसभा चुनाव में सरकार ने एक वादा किया था कि 2700 रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से गेहूं की समर्थन मूल्य पर खरीदी की जाएगी और वह मोदी की गारंटी के नाम से उन्होंने आश्वासन दिया था। पर किसान नाराज हैं कि 2700 रुपये का बोला और 2400 रुपये में खरीदी क्यों की जा रही है। तो सरकार की कुछ पॉलिसी हो सकती है, मेरे हिसाब से तो 2700 रुपये प्रति क्विंटल में ही खरीदी करनी चाहिए और ऐसा सरकार को करना पड़ेगा, नहीं तो किसान एकता करेंगे, संगठन करेंगे और फिर आंदोलन करेंगे और सरकार को बाद में पैसे देने पड़ेंगे। तो लगभग 2400 का 2700 कभी भी कर सकती है, क्योंकि चुनाव में अभी समय है और सरकार ऐसा कर सकती है। तो अभी फिलहाल 2400 का सरकार बोल रही है, ये कंफर्म खबर है, बाकी 2700 भी हो सकता है। किसान भाई आप निश्चिंत रहें, क्योंकि हम आपके साथ खड़े हैं और आवाज़ उठाते रहेंगे। तो ये बात हो गई कि किस भाव पर खरीदी होगी। अब बात करें खरीदी का शेड्यूल क्या रहेगा, क्या मैसेज आएगा या स्लॉट बुकिंग होगी पिछले साल की तरह। तो पहले के सालों में जैसे मैसेज आते थे ऐसे मैसेज तो आएंगे ही सही और मैसेज आगे पीछे हो सकते हैं। पर किसान भाई जिस तरह से पिछले साल स्लॉट बुक कराया था कि हम उस दिन उस समय पर उस पाली में आकर गेहूं का उपार्जन करेंगे, कितना उपार्जन करेंगे, ऐसी जानकारी भरकर एक स्लॉट बुक करना होता है, वो स्लॉट बुक करके ही गेहूं की उपार्जन कर सकते हैं। तो उसके बारे में भी विस्तृत वीडियो बना रखा है कि आपको स्लॉट बुकिंग कहां से करना है, कैसे करना है, क्या क्या जानकारी भरनी है, वो जानकारी भी आपको वीडियो के माध्यम से उपलब्ध करा दी है, तो आप वो वीडियो भी चैनल पर जाकर देख सकते हो। तो ये तो बात होगी कि स्लॉट बुकिंग के माध्यम से खरीदी होगी। अब कितना गेहूं सरकार खरीदेगी प्रति बीघा के हिसाब से, तो सिंचित और असिंचित क्षेत्रों द्वारा पंजीयन किया गया है। अगर आपने पंजीयन सिंचित क्षेत्र के आधार पर किया है तो वहां पर आप 9 क्विंटल से 10 क्विंटल गेहूं तुल सकते हैं। अलग अलग जिलों का एक एक क्विंटल का फर्क हो सकता है। तो 9 से 10 क्विंटल प्रति बीघा के हिसाब से सिंचित क्षेत्र में, जबकि 6 से 7 क्विंटल प्रति बीघा असिंचित क्षेत्र की खरीदी होगी। तो इस प्रकार से खरीदी होगी, जिसमें हमने आपको पूरी जानकारी दे दी है कि किस भाव पर कब और कितनी खरीदी होगी। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें। इसके अलावा आपके कोई सवाल सुझाव या आपके पास भी कोई जानकारी हो तो कमेंट में आप बता सकते हो। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका विशेष धन्यवाद। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।